दोस्तों, बहुत दिन इंतजार करने के बाद finally Samsung Galaxy S24 Ultra India में लॉन्च हो चुकी है, जो कि ऑलरेडी इसका प्री ऑर्डर बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है। अभी जिन लोगों को ऑर्डर करना है जाके ऑर्डर कर सकते हो, लेकिन जस्ट वेट करो, ये वीडियो को फुल देखो, उसके बाद आप ऑर्डर करना, क्योंकि आप ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो यूट्यूब पे देखी होंगे। सो दोस्तों, इसी वीडियो के अंदर मैं इसी फ़ोन को लेकर सारा अपडेट आपको देने वाला हूं, जो कि ए टू जेड इसी वीडियो के अंदर इसका प्राइस कितना होने वाला है, इसमें क्या क्या फीचर देखने को मिलेगा, एक्चुअल में ये फ़ोन वैल्यू फॉर मनी है या नहीं, इसमें क्या samsung ने इंप्रूवमेंट किया है, सब कुछ ए टू जेड इसी वीडियो के अंदर रिव्यू देने वाला हूं। सो दोस्तों, मैं हूं विज्ञान, आपको स्वागत करता हूं हमारे चैनल YT Bigyan पर। दोस्तों, इस चैनल पर आप नए आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि हमारा जितना भी आगे अपडेट आएगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। सो दोस्तों, आइए बात करते हैं Samsung Galaxy S24 Ultra के बारे में। सो दोस्तों, इसका स्पेसिफिकेशन वगैरह की बात करें तो इसमें आपको 6.80 क्वेल HD डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि फुल्ली एच डी डिस्प्ले आपको तो क्वालिटी एच डी डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि dynamic AMOLED two X L T P O flat display रहेगा, one twenty hertz refresh rate plus two thousand six hundred nits peak brightness देखने को मिलेगा। इसके साथ आपको स्नैपड्रैगन की तरफ से स्नैपड्रैगन का जो इस साल का नया प्रोसेसर इसमें ऐड किया गया है, जो कि स्नैपड्रैगन 80 जेन 3, जो कि ऑल कंट्री के लिए ये प्रोसेसर इसी फ़ोन के अंदर अवेलेबल है, जो कि इसमें आपको UPS 4.0 स्टोरेज देखने को मिलेगा, Android 14 plus 7 years OS update देखने को मिलने वाला है। कैमरे की बात करें तो इसमें आपको back side triple camera setup देखने को मिलेगा, जो कि two hundred M P O I S plus twelve M P ultra wide plus twelve, जो कि fifty M P five X telephoto O I S plus ten M P three X telephoto periscope zoom lens O S I rear देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी सारा इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाता है जो कि कैमरा के अंदर। फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें आपको 12 एम पी फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। बैटरी की बात करें तो इसमें आपको 5000 एम एच का बैटरी देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको दो वायर की जो कि दो तरह की चार्जिंग वायर देखने को मिलेगा, जो कि 45 वायर वायर चार्जिंग देखने को मिलेगा, 15 wire wireless charging and 4.5 wire reverse wireless charging देखने को मिलेगा। यूएसबी 3.2 पोर्ट देखने को मिलेगा, I P sixty eight rating जो कि डस्ट वाटर के लिए दिया गया है, ब्लूटूथ वर्जन 5.3 देखने को मिलेगा, वाईफाई 7 देखने को मिलेगा, जो कि आपको ultrasonic in display fingerprint scanner रहेगा, जो कि टाइटेनियम फ्रेम में आपको देखने को मिलेगा, gorilla glass armour on front देखने को मिलेगा, फ्रंट में आपको गोरिल्ला ग्लास देखने को मिलेगा, 8.6 एम एम का थिकनेस, काफ़ी स्लिमेबल स्मार्टफोन होने वाला है। इसके साथ इसका वेट की बात करें तो टू 133 ग्राम वेट होने वाला है। सो, दोस्तों इसका जो कि प्राइस कितना होने वाला है वेरिएंट के हिसाब से काफ़ी सारा वेरिएंट इसमें है, जैसे कि twelve G B RAM, five twelve G B का स्टोरेज, काफ़ी सारा वेरिएंट है, जिसका जो प्राइस है एक लिस्ट में स्क्रीनशॉट आपको लगा दूंगी, जो कि इंडियन एक्सप्रेस का आप देख सकते हो। सो दोस्तों आईफोन की 15 प्रो मैक्स के साथ इसको कंपेयर करें, जो कि Samsung S24 Ultra iPhone 15 Pro Max की, तो दोनों में आपको इसमें आपको टाइटेनियम ग्रे बैक साइड जो कि देखने को मिलेगा, आईफोन में इन नेचुरल टाइटेनियम देखने को मिलेगा। एक्चुअल में which one do you like better, but actual में ये दोनों को एक बोर्ड डाला था जिसमें आपको जो कि Samsung S24 को ज़्यादा लोग लाइक किया, क्योंकि इसमें आपको फीचर के हिसाब से, प्राइस के हिसाब से काफ़ी हाई क्वालिटी फीचर है इसमें जो कि भर भर के डाला है। सो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इसका प्रीमियम बजट है, बट जिन लोगों को परचेज करना है एक प्रीमियम बजट स्मार्टफोन samsung का चूज कर सकते हो, जो कि काफ़ी प्रीमियम बजट के साथ काफ़ी हाई क्वालिटी फीचर इसमें यूज किया गया है। सो दोस्तों ये था Samsung Galaxy S24 Ultra के बारे में रिव्यू। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, वीडियो कैसा लगा comment करिए, और इस तरह से नया नया अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल YT Bigyan को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए, जिसके दौरान हमारा आगे भी जितना अपडेट आएगा आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। सो दोस्तों रहते हूँ, फिर मिलेंगे और एक नई इंटरेस्टिंग टेक न्यूज के लिए। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।